नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आप सभी के लिए महत्वपूर्ण जानकारी है दोस्तों, जो कि सहायक शिक्षक भर्ती 2023 से संबंधित है। आप सभी को पिछला एक जानकारी बताया गया था, जिसमें यह बताया गया था कि सहायक शिक्षक सीधी भर्ती 2023 की काउंसलिंग से बीएड डिग्री धारियों को पृथक कर दिया गया है हाईकोर्ट bilaspur के आदेश के अनुसार। और उससे पहले सुप्रीम कोर्ट का जो जजमेंट आया था, जिसमें बीएड डिग्री धारियों को प्राइमरी शिक्षक बनने के लिए अमान्य किया गया था और हाई कोर्ट bilaspur का अभी आदेश आना बाकी है, लेकिन उसका जो आदेश था उसके आधार पर बीएड डिग्रीधारियों को सहायक शिक्षक भर्ती 2023 छत्तीसगढ़ पृथक कर दिया गया था। लेकिन अब देखने को मिल रहा है कि 31 अगस्त 2023 को सहायक शिक्षक सीधी भर्ती 2023 के लिए दस्तावेज सत्यापन किया जाना था, जो कि अब रद्द कर दिया गया है। तो देख सकते हैं आज उनतीस आठ दो हज़ार तेईस की तारीख में ही यह नोटिफिकेशन या लेटर जारी किया गया है, जो कि लोक शिक्षण संचालनालय छत्तीसगढ़ प्रथम तल खंड सी इंद्रावती भवन अटल नगर से जारी किया गया है। आप यहाँ पर देख सकते हैं ये इसका क्रमांक और ये प्रति समस्त जिला शिक्षा अधिकारी bastar एवं surguja संभाग छत्तीसगढ़ के लिए जारी किया गया है। विषय में देखेंगे तो लिखा हुआ है सीधी भर्ती 2023 में सहायक शिक्षकों का दस्तावेज सत्यापन विषयक संदर्भ। आप देख सकते हैं शासन का पत्र क्रमांक जो कि उनतीस आठ दो हज़ार तेईस को ही जारी किया गया है। बहुत त्वरित रूप से इसमें कार्रवाई हुआ है, क्योंकि उनतीस आठ दो हज़ार तेईस को ही सुप्रीम कोर्ट से एक और आदेश जारी किया गया है दोस्तों, जिसमें हाई कोर्ट bilaspur के आदेश में स्टे लगाया गया है। उसका भी फाइनल जजमेंट नहीं आया है। फाइनल जजमेंट आते तक जो बीएड डिग्रीधारियों को पृथक किया गया है उसे शायद अब फिर से उन्हें इंक्लूड किया जाएगा, उन्हें पृथक नहीं किया जाएगा, बल्कि वो भी काउंसलिंग में भाग ले सकेंगे। लेकिन उनका जो नियुक्ति होगा या नहीं होगा फाइनल, वो हाई कोर्ट bilaspur के निर्णय के अधीन होगा, जजमेंट के अधीन होगा। ये शर्त के साथ सुप्रीम कोर्ट से आर्डर भी जारी हुआ है। आज ही उनतीस आठ दो हज़ार तेईस को ही जारी हुआ है। उनतीस आठ दो हज़ार तेईस को ही शासन से पत्र जारी हो गया और उनतीस उनतीस आठ दो हज़ार तेईस को ही डीपीआई से भी यह लेटर जारी हो गया है, जो कि सोशल मीडिया में वायरल है। तो शिक्षक सीधी भर्ती, सहायक शिक्षक सीधी भर्ती 2023 में सहायक शिक्षक पद के अभ्यर्थियों का दस्तावेज सत्यापन दिनांक इकतीस आठ दो हज़ार तेईस परसों से किए जाने का निर्णय लिया गया था। दिनांक इकतीस आठ दो हज़ार तेईस से किए जाने वाले दस्तावेज सत्यापन स्थगित किया जाता है, स्थगित कर दिया गया है दोस्तों। दस्तावेज सत्यापन की नई तिथि सूचना पृथक से दी जाएगी। तो यहाँ पे यही प्रतीत हो रहा है कि अब बी एड डिग्रीधारियों को भी सहायक शिक्षक के काउंसलिंग में शामिल किया जाएगा और उसके बाद पुनः दस्तावेज सत्यापन के लिए तिथि जारी किया जाएगा, ऐसा लग रहा है। तो उप संचालक लोक शिक्षण संचालनालय नवा Raipur दिनांक उनतीस आठ दो हज़ार तेईस आज ही की तारीख में यह जारी कर दिया गया है। प्रतिलिपि में संभागीय संयुक्त संचालक bastar surguja समक्ष chhattisgarh सूचना प्रेषित किया गया है। तो बीएड वालों के लिए एक तरह से ये अच्छी खबर लग रही है। इसी तरह के अन्य वीडियोस की जानकारी के लिए लाल कलर का SUBSCRIBE बटन जरूर दबाइए, फिर घंटी का चिन्ह दिखेगा उसे जरूर दबाइए ताकि आपको अगले वीडियो की जानकारी मिल सके। धन्यवाद।